इतने अच्छे बने हैं। तो जी चलिए आज बनाते हैं भरवा करेले और देखते हैं कैसे बनते हैं। तो ये मैं एक किलो करेले लेके आई हूँ। इसके लिए इनको मैंने सबके इनके दोनों तरफ से डंठल काट के और अच्छे से इनको मैं पील कर लूँगी। छिलने वाला जो चक्कू होता है उससे इनके ऊपर की जो स्किन है अच्छे से आप निकाल लें और इसी स्किन को फेंकना नहीं है, इसी में हम रखेंगे। तो ये आप अच्छे से सारे करेले ऐसे पील करके रख लें। और अब मैं इनको बीच में से एक कट लगा के और इनके जो बीज हैं वो निकाल लूँगी। और इनके बीज ना बहुत कच्चे हैं तो वो मैं इसी में मसाले में ही डाल लूँगी ऐसे हल्का सा कट करके। अगर बीज पके हुए हों तो आप ना, ना डालें, लेकिन अगर कच्चे बीज हैं तो आप डाल सकते हैं इसमें। कुछ लोग तो जो पक्के बीज होते हैं वो भी करेलों में डाल लेते हैं, तो वो थोड़ा सा देखने में ठीक से लगते हैं पर खाने में अच्छे नहीं लगते। जब मुंह में आते हैं ना तो अच्छा सा नहीं लगता। देखो इस करेले के बीज थोड़े पके हुए हैं तो इन्हें मैं पन्नी में अलग डाल दूँगी जहाँ मैंने डस्ट रखा है। और बाकी सभी के ऑलमोस्ट ही ना कच्चे बीज निकले। इन सब में मैं अब नमक लगा के अच्छे से और रख दूँगी दो घंटे के लिए। और मैं कभी भी करेले धूप में नहीं सुखाती हूँ। जैसे बहुत लोग धूप में इसे जो पील है इसका, इसमें भी अच्छे से नमक लगा देंगे ताकि इसका कड़वापन सारा निकल जाए। बहुत लोग धूप में सुखाते हैं करेलों को, लेकिन मैं धूप में कभी नहीं सुखाती, या भरवा बनाऊँ या काट के बनाऊँ। और ये बड़ाई वाली बात नहीं है, जो मैं करेले बनाती हूँ वो कभी कड़वे भी नहीं होते हैं, इतने टेस्टी बनते हैं कि बच्चे भी आराम से खा लेते हैं। तो वो तो मैंने साइड में रख दिए थे, काफ़ी देर हो गए काट के। अब मैंने ये सब प्याज वगैरह काट लिए हैं, तो इन्हें भी मैं थोड़ी पतली पतली कर लूँगी, क्योंकि भरवा करेलों का मसाला ना थोड़ा पतला ही होता है। वो मसाले वगैरह भी मैंने काट दिए हैं, प्याज भी काट दी, मिर्ची और वो भी काट दिए हैं, आम भी, भी। तो इसलिए अब मैं इन्हें अच्छे से धो लूँगी करेलों को। और आप चार पाँच अच्छे से, चार पाँच बार अच्छे से धोएं ताकि इनका सारा कड़वापन निकल जाए। ऐसे आराम से खोलते हुए इनको धो लें ताकि जो नमक लगने से जो अंदर की साइड कड़वापन आया वो भी इनका निकल जाए। तो मैंने बहुत अच्छे से साफ़ कर लिए धो के, तो इनका सारा कड़वापन निकल जाएगा। और जो ये हमारा ये इसका ऊपर का चूरा सा है, इसे आप ऐसे छलनी में लेके धो लें ताकि ना सिंक में भी नहीं जाएगा, इससे ना सिंक में कचरा भी नहीं अड़ेगा और आपको ऐसे छानने में इसको दिक्कत नहीं होगी। और इसका कड़वापन सारा नीचे आप धोते रहेंगे तो निकल जाएगा इजीली। तो इसे छन्नी में धोने से ये फ़ायदा होता है।
अब इसका कड़वापन बिल्कुल अच्छे से निकल गया। अब इसे आप ऐसे हाथ में लेके अच्छे से और निचोड़ लें ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी सब निकल जाए। देखो, और ऐसे साइड में रख लें। जब हम इसे मसाला भूनेंगे तब हम उसे डालेंगे उसमें। ये भी जो भरावन का मसाला होगा करेलों को उसमें ही डलेगा। अब देखो, करेलों को भी आप एक साथ साफ कपड़े से, जो हमारे किचन टावल होते हैं छोटे छोटे से, इनसे पूछ ले सारों को अच्छे से, ताकि अब जब इन्हें फ्राई करें तो इनमें से पानी के छींटे ना लगें। ये सब मेरा तैयार हो गया है। ये मैंने कढ़ाई में तेल ले लिया है, दो तीन चमचे तेल है, तो तेल गर्म हो जाएगा। देखो तेल अच्छा गर्म हो गया है। तो अब इसमें मैं ये जो करेले हैं इन सबको एक बार फ्राई कर लूँगी अच्छे से। तो इन्हें अच्छे से थोड़ा सा ब्राउन सा हो जाएंगे तब तक हम इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ऐसा करने से ना ये बिल्कुल कड़वे नहीं होते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और थोड़ी ही देर में जब हम इन्हें भरावन के बाद छोंकते हैं तो ये बहुत जल्दी गल भी जाते हैं। और इसमें आपको पानी या मट्ठा कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है एक्स्ट्रा, ये ऐसे ही बहुत अच्छे बन जाते हैं। तो ये देखो सिक गए थे। और आप ऐसे चिमटे की मदद से पकड़ लें, मेरे पास तो ये एक अलग से छोटा चिमटा है, तो मैं इससे पकड़ के इनका ऐसा तिरछा करके सारा पानी निकाल दिया मैंने, वो तेल निकाल दिया इनका। और अब ये जो मेरे बाकी बचे थे ये भी मैंने तल लिए हैं, देखो ये भी निकल गए हैं। तो ये सब तल के हो गए तैयार। और इसमें से मैं थोड़ा सा ये तेल एक्स्ट्रा है तो निकाल दूंगी, ये अब जब हम करेले छोंकेंगे ना तब हमारे काम आ जाएगा। तो इसमें मैं डाल रही हूँ मेथी दाना और डाल रही हूँ हींग और थोड़ी सी सौंफ। और इसमें मैं डाल दूँगी करेलों का जो पील था ना ऊपर का ये छिलका, उसको मैं इसे अच्छे से भून लूँगी। और ये तेल काफ़ी गर्म था तो इसलिए थोड़ा जल्दी जल्दी भून रही हूँ ताकि ये जले ना। अगर आप इसको भी ऐसे अच्छे से भून देंगे तो इसमें भी बिल्कुल कड़वापन नहीं रहता है। और इसी में मैं भून दूँगी हरी मिर्च। ये अच्छे से भुन गए हैं। इसमें अब मैं प्याज डाल दूँगी जो सब चॉप करके रखी हैं, और इन्हें भी हम अच्छे से मिलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। हल्दी डाल दिए, लाल मिर्च और थोड़ी सी सौंफ, तीन चार चम्मच डालना है ये साफ पिसा हुआ धनिया, और एक चम्मच डाल रही हूँ मैं देगी मिर्च, थोड़ा कलर अच्छा आ जाएगा। और ये थोड़ी सी कसूरी मेथी हाथ से क्रश करके आप डाल दें, इसका टेस्ट भी इसमें बहुत अच्छा आता है।
ये नमक डाल रही हूँ मैं बाद में इसमें। और ये देखो हमारा आधा तो लगभग भुन गया है, लेकिन अभी इसे हम और भूनेंगे थोड़ा अच्छे से, मिर्ची वगैरह सब अच्छे से पक जाए। अब इसमें हम डाल देंगे कच्चा आम जो मैंने बारीक काट के रखा था मसाले में, और थोड़ा सा आम मैंने बचा लिया है, थोड़ा सा हम बाद में डालेंगे ताकि करेलों पे बाहर से भी थोड़ा खट्टापन आ जाए। अब इसे ढक के हम चार से पाँच मिनट पका लेंगे। देखो आप ये देख सकते हैं कितनी भाप बन रही थी ढक्कन के ऊपर। ऐसा आप अच्छे से चला दें। वैसे तो भुन गया है, लेकिन अभी थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा और हमें इसको पकाने की ज़रूरत है, तो अभी हम थोड़ा सा इसे और पकाएंगे। तो थोड़ी देर में इसमें और ढक्कन लगा दूंगी। अब देखो इसने चारों तरफ ऐसा ऑयल ना इससे अलग होने लगा है, तो इसका मतलब है मसाला बहुत अच्छे से हमारा भुन के तैयार हो गया है। ये काफ़ी गर्म है अभी, तो अभी हम गैस बंद कर देते हैं। और हमने ये, मैं गर्म ही जल्दी भर रही हूँ, देखो भाप उठ रही है। तो ऐसे किसी चम्मच की मदद से आराम से हाथ को बचाते हो आप इन्हें, जितना मसाला करेले में आ जाए उस हिसाब से आप भर लें। और एक धागा ले लें, धागे से आप इन्हें ऐसे लपेट लें ताकि मसाला अलग ना निकले। और धागा ना सफ़ेद रंग का ही लेना, मतलब सफ़ेद रील, किसी और कलर का धागा ना कलर छोड़ने का डर रहता है, तो इसलिए आप सफ़ेद ही धागा लें। मैंने ये छोटे-छोटे धागे ना तोड़ के यहीं गैस के पास रख लिए थे ताकि पूरी रील गंदी ना हो, तो इसलिए आप ये इस तरह इन्हें सबको फिल कर लें। एक करेले में एक से डेढ़ चम्मच मसाला आ जाता है। अब बना के देखें इन्हें, बहुत टेस्टी लगते हैं। काट के तो हमेशा ही बनाते हैं, भरवा वालों में थोड़ी मेहनत ज़्यादा होती है ना, तो इसलिए हम काट के फटाफट बना लेते हैं। इन्हें सबको मैं भर लूँगी। देखो सब भर गए हैं, बस ये लास्ट वाला बचा है, तो इसे भी मैं भर देती हूँ। और अब तो मसाला भी थोड़ा ठंडा हो गया पहले के मुकाबले। जब मैंने भरना शुरू किया था ना तब तो काफ़ी गर्म था मसाला भी। तो देखो ये सारे भर के तैयार हो गए हैं, देखो कितने प्यारे लग रहे हैं। और जो हमारा ये बाकी मसाला बचा है इसे हम एक कटोरी में अलग निकाल लेंगे। और जो हमने तेल निकाला था ना पहले गैस ऑन करके, और जो तेल निकाल के रखा था हमने पहले अलग, उसको हम इसमें डाल देंगे। और अब अभी इसमें कुछ नहीं डालेंगे छोंक के लिए, क्योंकि ये सब ऑलरेडी इसमें लगा हुआ है थोड़ा कढ़ाई में छोंक उसी में हो जाएगा। अब इसमें हम ये जो हमने करेले भरे हैं उन सबको ऐसे रख देंगे।
अभी आप जैसे कुछ नीचे आ गए हैं, भाई ऑयल के डायरेक्ट संपर्क में है, कुछ इनके ऊपर रखे हैं तो थोड़ी देर बाद हम इनको पलट देंगे तो ये सब सिक जाएँगे। और जो ये ऊपर मसाला था, इनके ऊपर आप ऐसा रख दें ताकि ऊपर से भी करेले थोड़े ढक जाएँ और भाप में अच्छे से पकें। इस, इसमें हम पानी वगैरह या कुछ भी और नहीं डालेंगे, आप हम इसे ऐसे ही ढक देंगे। और ये जो कच्चे आम हैं, इसे भी हम इसके ऊपर ही डाल देते हैं थोड़ा सा तो उससे क्या थोड़ी सी और खटास बाहर से भी करेलों में लग जाएगी। और गैस को बिल्कुल मंदा कर देंगे और इसे पाँच से दस मिनट पकने देंगे। देखो आप भाप देखो ढक्कन के चारों तरफ़ कितनी अच्छी आ रही है। आप इस पानी को इसी में छोड़ दें इस तरह ढक्कन तिरछा करके और आप इसे एक बार अच्छे से चला दें। जो नीचे करेले हैं उन्हें ऊपर कर दें और जो ऊपर हैं उन्हें नीचे कर दें। तो उससे क्या होगा, जो ऊपर वाले करेले हैं वो भी अच्छे से पक जाएँगे। नीचे वाले तो ऑलमोस्ट पक चुके हैं। और देखो जब हम अगर बांधेंगे नहीं ना तो जैसे अब चला रहे हैं हम इन्हें, अगर ऐसे चलाएँगे बिना बंधों को तो उससे फिर मसाला निकलने का डर रहता है। तो दोबारा फिर ढक दें आप इसको थोड़ी देर के लिए। देखो कितना अच्छा सा कलर आ गया इनका। अभी हमारा फाइनल है बस। अभी देखो पूरा ऑयल अलग हो गया है करेलों से, तो इसका मतलब ये बिल्कुल पक गए हैं करेले, मसाला सब एकदम ओके ओके है। कितना बढ़िया तैयार हुआ है बन के। देखो आप से गल गए हैं पूरे करेले। किसी में भी आप डाल के देखें तो आप देखेंगे कि अब गैस को ऑफ कर देंगे और सर्व कर लेते हैं। देखो कितने अच्छे बन के तैयार हुए हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बनाइए, खाइए।
लीजिए जी, भरवा करेले हैं एकदम तैयार। और देखो कितने अच्छे बने हैं। इन्हें देख के जिस जिसके मुंह में पानी आ रहा है खाने के लिए आ जाओ फटाफट। गर्मा गर्म है भरवा करेले, पराठे के साथ मिलेंगे। और अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और लीजिए आप ही के लिए बनाए हैं, खा लीजिए। देखते रहिए मेरी वीडियो। मिलती हूँ फिर अपनी किसी और नेक्स्ट वीडियो में। देखते हैं क्या बनता है। तब तक के लिए बाय बाय।